हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो आज है वट सावित्री और हम लोग जा रहे हैं पूजा करने के लिए। अभी सिक्स ट्वेंटी हो रहे हैं, सुबह सुबह ही हम लोग जा रहे हैं क्योंकि उसके बाद नीरज को ऑफिस भी जाना है और निवान अभी तक सोया हुआ ही है और हम लोग उसको घर पे ही छोड़ के आ गए हैं। तो फटाफट से हम लोग पूजा कर लेंगे। ये वाला लोकेशन कल ही देख लिया था नेट पे, हमारे घर से फाइव किलोमीटर है, शायद कोई मंदिर भी है, देखते हैं।
कल रात को मैंने मेहंदी लगाई थी, लेफ़्ट हैंड में खुद से लगाया और राइट में बिट्टू ने लगाया था। अब चलिए मैं आपको अपना लुक दिखा देती हूँ थोड़ा। तो मैंने ये रेड और ग्रीन कलर की साड़ी पहनी है आज और बस सिंपल सा मेकअप किया है। बैंगल्स पहने हैं, ये लाख के बैंगल्स रेड कलर के, और मेहंदी लगाई, सिंदूर लगाया और झुमका पहना है बस। मैंने इंस्टा पे बहुत सारे रील्स भी बनाए हैं, आप मेरी इंस्टा आईडी पे जाके चेक कर सकते हैं। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगेगी तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही मुझे Facebook और इंस्टा पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। मैं लिंक्स डाल दूँगी, आप चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। तो बस ये छोटे छोटे क्लिप्स मैंने आज शूट किए और उनको इस व्लॉग में डाला है। तो हम जा रहे हैं पूजा करने के लिए। तो आप देख सकते हैं ये वट वृक्ष है और यहाँ पे बहुत सारे लोग पूजा कर रहे हैं। मैं भी अब पूजा स्टार्ट करूँगी। vat Savitri का व्रत जो है वो मुख्य रूप से बिहार, झारखंड, यू पी में मनाया जाता है और उड़ीसा और महाराष्ट्र में भी इसको मनाते हैं। ये फास्ट हस्बैंड की लंबी उम्र के लिए रखते हैं। बिहार में इस व्रत को barsait भी कहते हैं। इस दिन हम वट वृक्ष की यानी कि बरगद की पेड़ की पूजा करते हैं, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में ऐसा माना जाता है कि बरगद के पेड़ में तीनों त्रिदेवों का वास होता है, जो कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश हैं। तो इसलिए बरगद के पेड़ की पूजा करते हैं। और साथ ही इससे एक कहानी भी जुड़ी हुई है सत्यवान और सावित्री की। जैसा कि सभी लोग जानते हैं, सावित्री ने अपने पति की जान बचाने के लिए यमराज से भी लड़ाई कर ली थी। वो यमराज से भी लड़के अपने पति की प्राण वापस ले आई थी और साथ ही अपने ससुर जी का राज्य पाट सब कुछ वापस मिल गया था उन्हें। तो इसलिए शादीशुदा महिलाएं ये व्रत रखती हैं ताकि उनका सौभाग्य जो है वो सदा बना रहे। तो चलिए मैं आपको इस पूजा की विधि बताती हूँ। इसमें हम लोग बांस के बने हुए टोकरी और ये बांस का ही पंखा जो होता है जिसे बीना कहते हैं, पूजा के लिए लेते हैं और हम बरगद के ही पत्तों में प्रसाद चढ़ाते हैं।
आप फल ले सकते हैं पांच तरह के, और साथ ही अगर आपने घर पे कोई भी प्रसाद बनाया है, जैसे कि मैं ठेकुआ बनाती हूँ, हमारी तरफ पे ठेकुआ बनाते हैं और लड्डू ये सब मिठाई चढ़ाते हैं, अगरबत्ती और दिया जलाते हैं और फिर परिक्रमा करते हैं वट वृक्ष की। धागा बांधते हैं, उसमें जो कच्चा धागा होता है वाइट कलर का वो बांध सकते हैं या फिर रोली, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसे बांध सकते हैं। तो बरगद के वृक्ष की परिक्रमा करते हुए धागा हमें बांधना है। हमारी तरफ बिहार और झारखंड में आम और लीची ये दोनों फल तो मुख्य रूप से होते ही हैं प्रसाद में, पर मुझे यहाँ पे लीची नहीं मिली तो मैंने ऐसे पांच फल ले लिए हैं। मुझे याद है जब हम लोग छोटे होते थे और मम्मी वट सावित्री का व्रत करती थी। मोस्टली हम लोग जून में अपने नानी घर में होते थे और वहाँ पे मौसी भी आई होती थी। मम्मी मौसी सब लोग मिलके एक साथ वट सावित्री का व्रत करते थे। वहाँ पे एक काली मंदिर था और जिसमें बरगद का पेड़ था, तो सब वहीं पे जाते थे पूजा करने के लिए। बहुत अच्छा लगता था, हम सारे बच्चे भी जाते थे और देखते थे उन लोगों को कैसे वो पूजा करती हैं, और ऐसे ही उन लोगों को देख देख के भी हम लोगों ने पूजा करना सीखा है। तो मेरी पूजा हो गई है यहाँ पे कंप्लीट और मैं यहाँ पे प्रणाम कर लिया मैंने वट वृक्ष को, और अब हम लोग घर चलेंगे। घर जाके मुझे थोड़ी सी पूजा करनी है, उसके बाद फिर नीरज को ऑफिस के लिए भी जाना है। वट सावित्री के व्रत में बरगद के पेड़ की पूजा करके आने के बाद जिस जल को बरगद के पेड़ में चढ़ाया है उसी जल से ही हस्बैंड के पैर धोते हैं, उनको बिना से हवा करते हैं और उनको प्रसाद देते हैं, और उसके बाद फिर आप प्रसाद खा सकते हैं। उस दिन तो फास्ट ही होता है, इसके नेक्स्ट डे फिर आप व्रत तोड़ते हैं।
तो दास आयुष्मान भव।
तो मुझे याद है जब हम लोग छोटे थे और मम्मी जब ये व्रत रखती थी तो पापा कभी वहाँ पे नहीं होते थे, पापा बाहर होते थे, तो फिर मम्मी ये जल रख लेती थी और फिर जब पापा आते थे तो इसी जल से पापा के पैर धोती थी।
और क्या बोलते हैं?
तो मैंने भी फर्स्ट टाइम पे ऐसे किया था, क्योंकि जब मेरी फर्स्ट वट सावित्री थी तो नीरज हैदराबाद में थे और मैं देवघर में थी। तो बस आज का ये व्लॉग कंप्लीट हो गया। I hope कि आपको ये वाला व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट्स में बताइए कि ये व्लॉग आपको कैसा लगा। तो बस फटाफट अब मैं रैप अप कर रही हूँ सब कुछ। जल्दी ही मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.